हेलो एवरीबॉडी, मैं धर्मेंद्र कुमार आपके अपने चैनल GK देखो by DK में आप सभी का स्वागत है। और आज आपके सामने लेकर आए हैं कि आपको अपने PFMS portal पर VENDORS को मैप और अनमैप कैसे करते हैं। यानी आप VENDORS को मैप कैसे करेंगे, जो VENDOR आपने रजिस्टर नहीं किया है उसको आपको मैप करना है। यानी कहीं ना कहीं PFMS portal पर आपके आसपास किसी VENDOR को ज़रूर रजिस्टर्ड किया होगा, क्रिएट किया होगा। अमूमन क्या होता है, ज़्यादातर हमारे टीचर्स लोग जो हैं वो एक ही दुकानदार से सामान लेते रहते हैं या फिर एक ही जगह से, पुस्तक भंडार से, बुक स्टोर से स्टेशनरी लेते रहते हैं। संभवतः उस VENDOR को, उस दुकानदार को किसी ने VENDOR अवश्य बनाया होगा अपने PFMS portal पर। तो आज हम ऐसे ही कुछ VENDORS को आपको मैप करना सिखाएंगे और अनमैप करना सिखाएंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और चलते हैं अपने फ़ोन की स्क्रीन पर। यहाँ गूगल को ढूंढ लेते हैं, गूगल हमें मिल गया है। यहाँ सर्च कर लेंगे हम PFMS portal login और यहाँ आसानी से हम पहुँच जाएंगे। यहाँ क्लिक कर लेंगे और हम पहुँच जाएंगे PFMS portal के लॉगिन पेज पर। फ़ोन को कर लेते हैं डेस्कटॉप साइट पर और हम लॉगिन यहाँ कर लेंगे डाटा ऑपरेटर के आईडी से। डाटा ऑपरेटर की आईडी से लॉगिन करेंगे और उसका पासवर्ड डालेंगे। और क्लिक कर देंगे यहाँ एंटर बटन पर और हम पहुंच जाएंगे डाटा ऑपरेटर के पेज पर। ठीक है, यहाँ यहाँ मैनेज है, यहाँ मैनेज पर आप जा सकते हैं। मैनेज पे जाएंगे आप और यहाँ देखिए, यहाँ लिखा हुआ VENDORS और यहाँ देखिए कुछ देर तक दबा कर रखना पड़ेगा कि VENDORS के सामने एरो का चिन्ह है, तो हम यहाँ कुछ देर दबा कर रखेंगे। ठीक है, ये हट जाएगा। फिर आप यहाँ देखिए तीन चार बटन और खुलकर आ गए हैं। मैनेज है, ऐड न्यू है। यदि हमें VENDOR को रजिस्टर करना है तो हम ऐड न्यू पर जाएंगे। यहाँ ऐड न्यू पर जाएंगे। अगर हम मैनेज करना है, हमें मैप करना है तो हम मैनेज पर जाएंगे। ठीक है, यहाँ मैनेज पर चले जाएंगे। ये देखिए यहाँ सबसे ऊपर देखिए यहाँ लिखा हुआ है वेंडर्स रजिस्टर्ड बाय मी, जो रजिस्टर मैंने किए हैं वेंडर ये वहाँ नीचे आसानी से आ गए हैं, ठीक है, वो सारे के सारे यहाँ आ गए हैं। और जिनको मैंने रजिस्टर नहीं किया है उनको मैंने मैप किया है, वो कहाँ आएंगे, VENDORS not MAPPED with me, वो यहाँ आ जाएंगे, ठीक है, वो यहाँ आ जाएंगे। और जिन वेंडर को मैंने मैप करना है उन मैप को ये यहाँ मिल जाएगा आपको। तो मुझे क्या करना है, वेंडर को अनमैप करना है, ठीक है। तो मैंने मैप किए हैं वेंडर को ढूंढना है, vendor MAPPED but registered by other, मैं यहाँ क्लिक करूँगा। जो मैंने वेंडर मैप किए हुए हैं वो मुझे कहाँ मिलेंगे, vendor MAPPED but registered by other. मैंने तो उन्हें अपने PFMS PORTAL के अकाउंट पर मैप किया है, रजिस्टर किसी और ने किया है, तो मैं यहाँ क्लिक कर दूंगा, ठीक है। तो मेरे यहाँ आ जाएंगे वो जिनने मैंने मैप किया हुआ है, जिनको मैंने मैप किया है, ठीक है। तो जिनको मैंने मैप किया है वो यहाँ आ गए सभी के सभी। देखें यहाँ लिखा हुआ है अनमैप वेंडर्स, तो जिस वेंडर्स को आपको हटाना है उसके सामने वाले बॉक्स में जो साइड में बॉक्स बना हुआ है उसको आप जो है अनमैप कर सकते हो। जैसे मुझे एम एस गर्ग सेल्स को अनमैप करना है तो यहाँ मैं क्लिक करूँगा और यहाँ टच कर दूंगा, ये वेंडर मेरे PFMS PORTAL से हट जाएगा, अनमैप हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से आप किसी भी वेंडर को अपने, अ, PFMS PORTAL से अनमैप कर सकते हैं। उसको अपने वेंडर, उसको वेंडर नहीं बना देना है आपको, हमें इससे कोई काम नहीं है उस वेंडर से, हमने इसको गलत मैप कर लिया है तो उसको आप अनमैप कर सकते हैं। यहाँ क्लिक कर देंगे और ये अनमैप हो जाएगा, ठीक है, ये अनमैप हो जाएगा आसानी से। यहाँ लिखा selected vendor beneficiary unmapped successfully, यानी अब ये मेरे इस पोर्टल पर वेंडर नहीं है, ठीक है। तो ये तरीका हो गया अनमैप करने का। अब मैं आपको बताऊंगा मैप कैसे करते हैं। मास्टर पर यहाँ देख लीजिए, ये रहा मास्टर, इस पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस प्रकार से हमारे सामने खुल कर आ जाएंगे ये, ठीक है। तो यहाँ हम क्लिक करेंगे, वेंडर पर कुछ देर दबा कर रखेंगे और इसको साइड में हटा देंगे, ठीक है। फिर यहाँ देखिए हम मैनेज पे क्लिक करेंगे। मैनेज पे क्लिक करने के बाद कुछ इस प्रकार हम पेज पर पहुंच जाएंगे। यहाँ देखिए, ये देखिए यहाँ जिन वेंडर को मैं रजिस्टर किया है वो नीचे आ जाते हैं, लेकिन इस पर क्लिक करने के बाद आप देखिए यहाँ तीन पाँच छः ऑप्शन खुलकर आ गए हैं।
Vendor registered by me, vendor mapped but registered by others, vendor not mapped with me. यानी जो वेंडर मैंने रजिस्टर किए वो इससे आ जाएंगे, जिन वेंडर को मैंने मैप किया है वो इससे आ जाएंगे, रजिस्टर किसी और ने किया है उनको। और vendor not mapped with me यहाँ क्लिक करेंगे। ठीक है, यहाँ क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ कुछ खुलकर आ गए हैं, लेकिन हमारा इनसे कोई मतलब नहीं है, नहीं है। ठीक है, तो हमें यहाँ देखो सेलेक्ट करने, मैप करने के दो तीन तरीके बताए हुए हैं। वेंडर का नाम से मैप कर सकते हैं, यूनिक कोड से मैप कर सकते हैं, अकाउंट नंबर से मैप कर सकते हैं। ठीक है, तो हम कर लेते हैं पहले इसको मैप नेम से, हम उसको नाम से मैप कर लेते हैं। ठीक है, हम उसको नाम से मैप कर लेते हैं। अगर उसका नाम डालें तो हमारा वेंडर अगर किसी ने उसको रजिस्टर किया हुआ है तो आसानी से हमारे मैप हो जाएगा। ठीक है, वो आसानी से मैप हो जाएगा। ठीक है, मैंने नाम डाला यहाँ और सर्च किया, ये देखिए आ गया है, ये आ गया है। जिसको मैंने ढूंढना था उसका नाम लिखा मैंने, विनय मतलब नाम लिखा था उस वेंडर का, और वो वेंडर मेरे सामने आ गया है और मुझे पता है ये मेरे आसपास का वही वेंडर है जिसको मुझे वेंडर बनाना था। ठीक है, रजिस्टर किसी और ने किया हुआ है, कोई बात नहीं है। देखिए इसका सक्सेस इन बैंक है, एक्टिव भी है, कोई परेशानी नहीं है। इसको हमें वेंडर बनाना है तो इसको हमें मैप करना है। ठीक है, मैप करने के लिए उस वेंडर के सामने एक बॉक्स है, उसमें क्लिक करेंगे और यहाँ लिखा हुआ मैप वेंडर और यहाँ क्लिक कर देंगे और देखिए यहाँ लिखा आ गया है selected vendor beneficiary mapped successfully. अब ये आपका वेंडर बन गया है। ठीक है, आसानी से आप नाम से और उसके अकाउंट नंबर से सर्च कर सकते हैं। अब मैं यहाँ दूसरे को ले लेता हूँ, इसका नाम यहाँ से हटा देता हूँ और एक दूसरे वेंडर का नाम लिख लेता हूँ। ठीक है, उसको भी मैंने वेंडर बनाना है। ठीक है, उसको भी मैंने वेंडर बनाना है तो मैं इसका नाम लिख रहा हूँ। मुझे नाम से नहीं मिला तो मैं इसको अकाउंट नंबर डालूंगा। ठीक है, और वो मुझे मिल जाएगा। मैं यहाँ उसका नाम डाल रहा हूँ।
नाम डालने से मिल जाता है, कभी-कभी जो है हमें नाम डालने से भी नहीं मिलता है, तो हमें इसका अकाउंट नंबर डालना होता है। ठीक है, और यहाँ सर्च कर लेते हैं। ठीक है, सर्च नहीं हो रहा है तो नाम पूरा कर लेते हैं। नाम थोड़ा गलत है तो उसको सही कर लेते हैं। ठीक है, आप डाल लेते, सर्च करते हैं और देखिए सर्च होकर आ गया है। जिसको मुझे वेंडर बनाना था उसको किसी ने वेंडर बनाया हुआ था और वो मुझे सर्च होकर आ गया है। ठीक है, अब आप देख लीजिए यहाँ जिसको मैंने वेंडर बनाना था उसका नाम मैंने सर्च लिखा, वहाँ सर्च किया कि VENDORS not MAPPED with me. यहाँ ब्लो बॉक्स पर क्लिक करेंगे और इसको मैप वेंडर कर लेंगे और ये भी मेरा वेंडर बन जाएगा। यहाँ लिखा गया देखिए vendor selected vendor beneficiary mapped successfully. तो इस प्रकार से आप मैप कर सकते हैं वेंडर को और अनमैप भी कर सकते हैं अपने PFMS PORTAL पर। तो आज मैंने सिखाया आपको कि अपने, अ, PFMS PORTAL पर आप वेंडर को रजिस्टर ना करके आप उसको मैप भी कर सकते हैं और जो आपने वेंडर गलती से बना लिया है उसको आप अनमैप भी कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि PFMS PORTAL से संबंधित सभी जानकारियां मैं आपके सामने लेकर आता रहूंगा। धन्यवाद, जय हिंद।